नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NCERT के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं सिमरन सिंह और आप सभी दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं ई विद्या के चैनल नंबर 9 के जरिए। इसके अलावा आप हमारे तमाम कार्यक्रम देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT OFFICIAL। और दर्शकों, 12 बजे का समय हो चुका है आपकी घड़ी पर। आप सभी जानते हैं कि 12 से 12:30 हम लेकर आते हैं एक विशेष कार्यक्रम आप सभी के लिए, जिसका नाम है Teaching Learning Interventions for Inclusive Classroom, where we try to raise awareness about inclusive classroom setup. इसका अर्थ यह हुआ कि समावेशी कक्षा का हमारा ये सत्र है और हम पूरी कोशिश करते हैं कि समावेशी कक्षा के प्रति जागरूकता बढ़ाई जाए। तो आज ये सत्र रहेगा गणित का, मैथमेटिक्स का सत्र होगा कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए। यदि किसी और कक्षा के विद्यार्थी भी हमारे साथ जुड़े हैं, कोई सवाल, कोई प्रश्न आप हम तक पहुंचाना चाहते हैं, आपकी स्क्रीन पर एक कॉन्टैक्ट नंबर फ्लैश हो रहा है 8800440559। इसके अलावा आप सभी हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस ईमेल आईडी के जरिए। कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए हमारी आधिकारिक ईमेल आईडी आपकी स्क्रीन पर है dth.class9@ciet.nic.in। और दर्शकों, आपको बताते हैं कि आज हमारा विषय क्या रहेगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Polynomials के बारे में। तो Polynomials क्या होते हैं और गणित का क्या एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके अंतर्गत हम क्या-क्या सीखेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे, ये जानकारी साझा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे आज की विशेषज्ञ। तो आपका परिचय कराते हैं हमारी मेहमान डॉक्टर शिल्पा जायसवाल मैम से। नमस्कार मैम, आपका स्वागत है।
नमस्ते व्यूअर्स, नमस्ते सिमरन जी, धन्यवाद।
मैम सहायक प्रोफेसर हैं Miranda House University of Delhi से। और दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अपने इस विशे-, विशेष सत्र में एक साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर की मदद से हम इसे और सुगम्य बनाने की कोशिश करते हैं। आज साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर हमारे साथ मौजूद हैं मिस अनुष्का शर्मा। नमस्कार, आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है इस सत्र में। तो चलिए अपने इस प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं, सीधा मैम की ओर रुख करते हैं और जानते हैं कि आज मैम, क्योंकि हम Polynomials के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि Polynomials थोड़ा सा डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट है।
हाँ।
<laughs> डिफ़िकल्ट है या नहीं, और आज हम क्या सीखेंगे इसके बारे में हमें बताइए।
देखिए सिमरन, आपने जो बोला डिफ़िकल्ट है या नहीं, या सुनने में डिफ़िकल्ट लग रहा है, मैं ये मानती हूँ कि कई बार नाम ऐसे होते हैं चैप्टर के या कॉन्सेप्ट के जो हम पहली बार सुनते हैं।
जी बिल्कुल। हम्म।
मैं आपको बता दूं सिमरन कि अभी तक जो स्टूडेंट थे वो एट्थ क्लास तक थे और एट्थ क्लास तक उन्होंने जो भी कॉन्सेप्ट पढ़े मैथ्स में या जो भी, अ, चैप्टर्स देखे उसमें ये शब्द नहीं आया था पॉलिनोमियल।
बिल्कुल। हम्म।
तो उनके लिए लग रहा है कि ये शायद भारी भरकम शब्द है और नाइन्थ में भी आ गए हम। जब नाइन्थ में आते हैं तो हमें ना एक अलग से फीलिंग आती है कि हम शायद बड़ी क्लास में आ गए हैं। ये हर किसी को आता है। जैसे नाइन्थ से टेंथ में जाएंगे तो आपको लगेगा और बड़ी क्लास में आ गए हैं।
बिल्कुल। और मैम जब हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो मुझे लगता है कि ये चैप्टर और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है।
हम्म। देखिए, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से होता है क्योंकि सभी सवाल आते हैं, हर चैप्टर से सवाल आते हैं, हर हर कॉन्सेप्ट पूछा जाता है। यहाँ पे जो Polynomials है वो इम्पोर्टेंट इसलिए और हो जाता है क्योंकि वो गणित में जितने भी हमने कॉन्सेप्ट सीखे हैं सिमरन, उन सबको जोड़ लेता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे आपने अर्थमेटिक में जमा घटा गुणा भाग किया, उसको जोड़ेगा, उसकी पढ़ाई आपको काम आएगी।
हम्म।
आपने शेप्स पढ़ी, वो भी काम आएंगी।
जी। बिल्कुल। और मैम क्योंकि <laughs> जी, और क्योंकि आज हम एग्जामिनेशंस का जिक्र हुआ है तो एग्जामिनेशन से जुड़ी हुई एक महत्वपूर्ण जानकारी भी मैं हमारे सभी दर्शकों के साथ साझा करना चाहूँगी।
अब लग नहीं रहा होगा Polynomial से कि हम शेप पढ़ेंगे आज। जी
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अब अब उपलब्ध है एक सुनहरा अवसर आप सभी के लिए परीक्षा योद्धा बनने का, और 29 जनवरी 2024 को सुबह 11 बजे भारत मंडपम प्रगति मैदान नई दिल्ली में आयोजित होगा लोकप्रिय कार्यक्रम जिसका नाम है परीक्षा पे चर्चा, जिसमें माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी स्कूली छात्रों, उनके अभिभावकों और शिक्षकों से करेंगे सीधा संवाद। तो ये अवसर आप बिल्कुल भी मत गंवाइएगा और आपके एग्जामिनेशन शुरू होने वाले हैं तो अच्छी तरह से सीखिए और समझिए कि Polynomials क्या होता है। जी मैम।
सिमरन, आपने ये बहुत ही स्टार्टिंग में ये बात करी है, मुझे भी अच्छा लग रहा है, स्टूडेंट्स को भी लग रहा होगा।
हम्म।
हाँ, एग्जामिनेशन के लिए तो हम पढ़ते ही हैं कई बार, पर एग्जामिनेशन से ज़्यादा यहाँ पे अगर आप कॉन्सेप्ट समझेंगे जिसकी हम आज चर्चा करेंगे, और डेफिनेटली मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स को अच्छा लगेगा और वो कॉन्सेप्ट को जब समझ पाएंगे तो एग्जामिनेशन में उनको कोई भय, उनको कोई डर, कोई फियर उनका डेवलप नहीं होगा और वो अच्छे से सवालों को हल कर पाएंगे।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लीजिए अगर आपको क्रिकेट का ही गेम पसंद है, आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि गेंद कहीं से भी आए मुझे कैसे बल्ले पे लेनी है, तो आप समझ जाते हैं और कहाँ शॉट लगाते हैं वो आपको पता है।
हम्म। हम्म।
तो यही बात गणित में भी है, अगर आप कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि Polynomials कैसे बनते हैं, Polynomials किन्हें कहते हैं, Polynomials में क्या-क्या एक जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्या-क्या है, सब कॉन्सेप्ट हैं, किन से वो बन रहे हैं, तो आपको कोई भय नहीं लगेगा और आप परीक्षा में बिल्कुल डरेंगे नहीं और अच्छे से उसके योद्धा बन जाएंगे, जैसा मैम ने अभी आपको बताया। तो शुरू करते हैं।
बिल्कुल।
हम पहले की बात करते हैं सिमरन, हम अपने स्टूडेंट्स को बोलेंगे कि आप अगर चाहते हैं तो एक पेपर पेन ले लीजिए, और अगर पेपर पेन नहीं है तो आप चर्चा भी कर सकते हैं, आप हमें बता भी सकते हैं, आप बोल के बताइएगा, आप हमें अपने साथियों को बताइएगा, अगर आपके साथ कोई बैठा है तो उनको बताइएगा जो हम यहाँ सिमरन और मैं बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो सिमरन, जैसे अगर आपके पास गणित की जानकारी है, आपने पहले क्लासेस में पढ़ा है, तो मैं आपको कुछ नियम बताती हूँ, आप उससे कुछ एक्सप्रेशन बनाने शुरू कीजिएगा जो हमारे स्टूडेंट भी जानते हैं। एट्थ क्लास तक उन्होंने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़े हैं, लिखे हैं, उनको हल किया है, उनके साथ जमा घटा गुणा भाग की है उनकी।
हम्म।
तो मैं ये चाहूँगी कि थोड़ा सा एक बार हम फिर से उसको देखते हैं। मान लीजिए कि अगर मैं आपको, आप लिख भी सकती हैं कि मैं आपको दो नंबर्स बता रही हूँ, दो यानी कि टू नंबर लिखिए अपने कागज़ पे या किसी मन में रखिए, और मैंने आपको बोला कि एक्स,
बिल्कुल। जी। हम्म। जी। जी। ठीक है।
तो आपके पास एक टू है और एक एक्स है, आपके पास चारों ऑपरेशन है, जमा घटा गुणा भाग।
जी। हम्म। जी।
आपको क्या करना है, आपको एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बनाना है, तो इसमें से अभी दो ऑपरेशन यूज कीजिए, किसको कीजिए, जमा को और घटा को। जमा को और घटा को यूज करके क्या कोई आप कोई ऐसा एक्सप्रेशन लिख सकते हैं जिसमें एक्स और दो दोनों आए?
ठीक है। तो जमा का इस्तेमाल करते हुए, एडिशन का इस्तेमाल करते हुए ये x प्लस टू हो सकता है,
एक्स प्लस टू हो सकता है, स्टूडेंट्स ने भी बनाए होंगे, टू प्लस एक्स भी हो सकता है एंड टू एक्स भी हो सकता है।
टू प्लस एक्स भी हो सकता है। बिल्कुल।
सिमरन आप लिखिए और मैं स्टूडेंट्स को बताती हूँ, जैसे two x, x plus two and अगर और आगे बढ़े हम, जैसे हम आ, मैंने तो अभी बोला था जमा और घटा का इस्तेमाल करना है, तो एक्स माइनस टू भी लिख सकते हैं, है ना।
ji. हम्म। जी।
तो इस तरीके के आप अपने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बनाते थे,
और टू माइनस एक्स भी लिख सकते हैं।
टू माइनस एक्स भी लिख सकते हैं।
हम्म।
तो यहाँ पे आपने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बनाए। अब जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आप बना रहे हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इसकी x की पावर क्या है, यानी कि x का एक्सपोनेंट क्या है, वन है, स्टूडेंट्स भी बता रहे हैं, है ना।
हम्म। वन।
तो ये सारी चीजें बना के हमने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बनाए।
जी।
आपने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के साथ जमा घटा भी किया। अब मान लीजिए मैं आपको कह रही हूँ, आपने दो एक्सप्रेशन लिखे थे, x plus two and x minus two.
हम्म हम्म। जी।
अगर इन दोनों को जमा करना है तो आप जमा कर सकते हैं, घटा करना है तो घटा कर सकते हैं, क्या आएगा।
हम्म। जी।
आप इसकी प्रैक्टिस करिए, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन की जमा घटा गुना भाग जो भी आपने इस एट्थ तक किया है उसको अच्छे से कीजिए और फिर हम आगे Polynomials पे बढ़ते हैं।
जी।
उसके बाद हम यहाँ पे मैं कुछ मटेरियल लेके आई हूँ, मैं सिमरन मैम को देती हूँ कि स्क्वायर बनाना है मैम को एक, यहाँ पे कुछ ब्लॉक्स हैं तो स्क्वायर बनाना है, तो मैं पहले मैम को
हम्म। और समावेशी कक्षा के लिहाज से इस तरह की एक्टिविटीज़, ये टीचिंग लर्निंग मटेरियल और भी ज़रूरी हो जाते हैं ताकि बच्चों के लिए ये कॉन्सेप्ट्स आसान बने।
जी अब सिमरन आपको क्या करना है, आपको फील करके बनाने हैं। अगर आप देख के बना लोगे तो मैं आपको सारे दे दूं ब्लॉक्स और बना लोगे, भाई ब्लॉक्स है तो हम महसूस करके भी बना सकते हैं, तो थोड़ा चैलेंजिंग करते हैं अपने आप के लिए, क्या हम स्क्वायर बना सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। जी।
वैसे मैंने मैम के लिए आसानी की है, मैंने थोड़ा मटेरियल स्टार्टिंग में मैम को दिया है जो आसानी से बना देगा, लेकिन अगली बार मैं मैम को पूरा ब्लॉक दूंगी।
हम्म।
तो अभी मैम को पहला स्क्वायर बनाने के लिए मैंने कुछ ब्लॉक्स दिए। तो मैम देखिए स्क्वायर बनाना है।
ठीक है।
अब लर्नर स्क्वायर कैसे बनाते हैं हम? स्क्वायर अगर हमें मटेरियल इस ब्लॉक से बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे? उसकी जो भुजाएं होंगी उस पे तीनों पे चारों साइड पे बराबर बराबर ब्लॉक्स लगाएंगे, है ना।
हम्म।
जो स्क्वायर की स्क्वायर हम बनाते हैं तो उसकी साइड्स की जो मेजरमेंट होती है, लेंथ होती है, वो इक्वल होती है। तो मैम बना रही है, मैम बना के दिखाएंगे हमें।
जी, तो यहाँ मैंने अ, कुछ कोशिश की है और इसी तरह से आप भी हमारे बच्चों को अ, रख कर दिखाइए पेज पे।
हाँ देखिए मैं यहाँ पे अगला बनाती हूँ।
हम्म। तो ये स्क्वायर्स बच्चे खुद भी बनाने के लिए ट्राई कर सकते हैं अपने घर पे।
ये देखिए मैं यहाँ पे अभी मैं आपको फील करके बताती हूँ मैंने कितने कितने ब्लॉक्स लगाए हैं। अंदर की जो साइड आएंगी वो मैं ड्रॉ कर देती हूँ। देखिए इसने जो स्थान घेरा अंदर का वो स्क्वायर के शेप में घेरा। तो यहाँ पे मैंने एक, दो, तीन, इधर कितने हैं
दो, तीन, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, वन, टू एंड थ्री।
देखिए स्क्वायर बना अंदर की तरफ जो स्थान घेरा इसने। तो अब यहाँ पे मैं आपको कुछ और ब्लॉक्स देती हूँ, तो आप देखिए कितने बना सकते हैं मैक्सिमम।
हम्म।
जैसे मैंने यहाँ पे बनाया।
हम्म।
अब सिमरन हमारे पास चैलेंजिंग टास्क ये है कि ब्लॉक्स तो लिमिटेड हैं।
जी।
अगर हमें थ्री क्रॉस थ्री का यानी कि जिसकी भुजा की थ्री यूनिट है बना लिया, फोर का बना लेंगी आप, कोशिश करेंगी, फाइव का बना सकती हैं।
हम्म। बिल्कुल, मैं कोशिश कर रही हूँ। हम्म।
और अगर मैं आपको एक चैलेंज दूं कि आपको हंड्रेड इंटू हंड्रेड यानी हंड्रेड यूनिट्स वाली का बनाना है तो आप बना पाएंगी?
जी। ओह! हंड्रेड बाय हंड्रेड का, और तो उसके लिए हमें बहुत सारे ब्लॉक्स चाहिए होंगे।
और अगर मैं ये कहूँ कि आपको कोई भी बनाना है, मैं आपको संख्या ही ना दूं,
फिर तो मैं बना सकती हूँ। <laughs>
लेकिन आपको उसका फॉर्मूला लिखना है, फॉर्मूला जनरेट कर रहे हैं ना हम, तो आपको फॉर्मूला कैसे लिख पाओगे भाई?
जी। हम्म, मुझे लगता है जी, जी, बिल्कुल।
जैसे हमने अभी आपसे बोला कि आप दो यूनिट वाली भुजा यूनिट वाली भुजा का एक स्क्वायर बनाना है, तो आपने दो दो ब्लॉक्स लिए।
ठीक है। बिल्कुल।
तो जो हमने पढ़ा प्रीवियस क्लासेस में, मैंने कहा ना शेप की भी जानकारी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे, तो प्रीवियस क्लासेस में हमने पढ़ा था कि जो स्क्वायर का एरिया होता है वो क्या होता है, भुजा गुणा भुजा।
हम्म। जी।
तो भुजा कितने यूनिट थी?
टू।
टू यूनिट। दूसरी भुजा कितने यूनिट थी?
टू।
क्योंकि स्क्वायर था हमारा, तो हमने क्या किया, इसका एरिया कितना आएगा, भुजा गुणा भुजा, Four unit square, क्योंकि इसकी यूनिट यूनिट में ले रहे हैं अभी हम, सेंटीमीटर मीटर्स में बात नहीं कर रहे हैं।
हम्म। four. square. हम्म। हम्म।
तीन का जब हमने लिया, जब तीन यूनिट भुजा थी तो हमने क्या किया, इसका एरिया कितना आएगा, थ्री units multiply by three units तो नाइन यूनिट्स आएगा।
नाइन। 3 units. जी।
लेकिन अगर मैं आपको संख्या ना बताऊं तो और उसका एरिया लिखना हो कागज पे या बताना हो मुंह जबानी जैसे हम बात कर रहे हैं, तो आप कैसे बताएंगे सिमरन, या लर्नर्स बताएं कैसे बताएंगे?
हम्म। तो मुझे लगता है फिर हम ए बी सी डी का इस्तेमाल कर सकते हैं।
हाँ, जैसे हम कहते हैं कि मिस्टर एक्स, कई बार हम कहते हैं आपका नाम नहीं पता तो हम कुछ और नाम आ, कहते हैं एक्स वाई जेड बंदा, एक्स वाई जेड इंसान, ऐसे कह देते हैं ना सिमरन।
हाँ। जी। बिल्कुल।
ये हमारी आम भाषा है, बोलचाल है, जब हमें नाम नहीं पता होता।
जी।
तो सिमरन मैम ने बोला कि वो ए बी सी डी का इस्तेमाल करेंगी, कर सकते हैं, पी क्यू आर एस का इस्तेमाल कर सकते हैं,
बिल्कुल। हाँ, कुछ भी, किसी भी अल्फ़ाबेट का मुझे लगता है इस्तेमाल कर सकते हैं।
एल एम एन का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्स वाई जी का इस्तेमाल कर सकते हैं।
एक्स वाई ज़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उन्होंने अलजेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़े हैं और उन्होंने देखा है, ऑब्जर्व किया है कि हम X Y Z L M N P Q R S A B C D को वो कांस्टेंट लेते हैं, क्योंकि इसमें देखिए जब आपने बोला एक्स प्लस टू, तो हमारे लर्नर्स ये जानते हैं, पढ़ा है उन्होंने कि इसमें एक वेरिएबल है और एक कांस्टेंट है।
बिल्कुल। hmm. A B C D. जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। जी। एक कांस्टेंट है,
तो जो कांस्टेंट है वो ए बी सी डी में लिखे हैं उन्होंने प्रीवियस क्लासेस में, और जो वेरिएबल्स हैं उन्होंने X Y Z L M N,
यानी ये x plus ए हो सकता है।
X plus A अभी इसलिए नहीं क्योंकि हमें तो दो पता है ना।
बिल्कुल।
अगर मैं ये कहती, जैसे हम एग्जाम्पल लें कि आप ऑटो से कहीं जा रहे हैं और ऑटो का फेयर आपको देना है, तो ऑटो के फेयर में आप कई बार क्या होता है, आप टिप ऐड करते हैं, मतलब आप थोड़ा सा पैसा, जैसे मान लीजिए आपके छब्बीस रुपये बने, तो आप क्या करेंगे कि आप कई बार होता है कि ठीक है छोड़ दिए, तीस रुपये दे दिए, मैं ये नहीं कह रही हर बार होता है, कई बार होता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
तो मान लीजिए आपने एक फेयर कैलकुलेट किया सिमरन, तो फेयर कैलकुलेट करने के लिए आपने क्या किया कि डाउनिंग का मेरा फिक्स जो चार्ज है वो थर्टी रुपीज़ है, मैं दिल्ली की बात कर रही हूँ, तो थर्टी रुपीज़ तो फिक्स है।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
उसके बाद जितना आपने वेरी किया, मतलब जितना आप चले उतने किलोमीटर वेरिएबल रहा।
हम्म।
आप सौ किलोमीटर चल सकते हैं, आप दस किलोमीटर चल सकते हैं, आप पाँच किलोमीटर चल सकते हैं, आप तीन किलोमीटर चल सकते हैं, तो वेरिएबल हुआ वो।
बिल्कुल।
उसके बाद आपको ये नहीं पता कि आपको कांस्टेंट क्या देना है, तो आप कांस्टेंट में जैसे क्या टिप दोगे, तो आप ए बी सी डी मान लेते हो कि कुछ टिप हम दे देंगे, वो बाद में डिसाइड करेंगे कि हमारा फेयर कितना बना और हमने कितने रुपए उनको दिए।
हम्म। हम्म। देने। हम्म।
तो इस तरीके से हम जब हमें कांस्टेंट नहीं पता तो हम ए बी सी की बात करते हैं, और जब हमें हमारे वेरिएबल्स नहीं पता एक्स वाई जी की बात करते हैं।
बिल्कुल। तो हम एक्स वाई ज़ी की बात करते हैं।
तो यहाँ पे अगर हमें फॉर्मूला लिखना हो, यानी कि हमें पता ही नहीं कि हमारी भुजा का साइज क्या है, कितने सेंटीमीटर, अगर मीटर सेंटीमीटर में बात करें तो कितने सेंटीमीटर है, तो हम उसका फॉर्मूला क्या बनाया हमने,
जी। हम्म।
एक्स स्क्वायर हो सकता है।
आपने क्या किया था? हाँ एक्स स्क्वायर आपने किया था two into two, three into three, चार गुणा चार, अगर भुजा का साइज़ यूनिट है चार यूनिट गुणा चार यूनिट, तो आपको अगर यही नहीं पता कि भुजा का साइज क्या है, हम कितने ब्लॉक्स इस्तेमाल करने वाले हैं, कोई भी कर सकते हैं, आप जो मर्जी ब्लॉक दे दीजिए।
जी। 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 हम्म। जी।
तो इसका फॉर्मूला क्या बन सकता है? एक्स गुणा एक्स, और इसको कैसे बोलेंगे हम?
एक्स स्क्वायर एक्स
X square.
स्क्वायर।
ये लर्नर से पढ़ा है।
और अ, ये देखिए कॉन्सेप्ट कितना आसान है क्योंकि अक्सर हमने ये देखा है कि हम गणित को कैसे पढ़ते हैं और समझते हैं लिखकर, लेकिन अगर आप उसे ना भी लिखना चाहें तो मुँह ज़ुबानी जैसे हम समझ रहे हैं।
बिल्कुल सिमरन, जैसे समावेशी कक्षा की हम बात कर रहे हैं तो हमें ज़रूरी नहीं है कि हर बार हम गणित की किताब खुलवाएं, पेपर पेंसिल निकलवाएं।
हम्म। बिल्कुल।
आप चर्चा कीजिए Polynomials, अगर यही चैप्टर हम बात कर रहे हैं, Polynomials कैसे बन रहे हैं, वो कहाँ कहाँ यूज़ हो रहे हैं, उनमें कैसे कैसे कॉन्सेप्ट इस्तेमाल हो रहे हैं, इसकी बात कीजिए आप।
हम्म। बिल्कुल।
और एक्सपीरियंसेस पूछिए। जैसे मैं सिमरन से पूछ रही हूँ कि आप बताइए कि आपने और कहाँ कहाँ ऐसे एक्सप्रेशन देखे हैं।
हम्म।
जैसे अगर आपको लड्डू लेने हो तो उसमें भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन बना सकते हैं सिमरन हम।
हम्म। किस तरह से?
जैसे कि मान लीजिए एक हलवाई है और वो एक दिन में कितने लड्डू बेच रहा है, वेरिएबल है, किसी दिन दस बेचे, किसी दिन बीस बेचे, किसी दिन पचास बेचे।
जी। ठीक है। किस तरह? पचास। हम्म।
और मान लीजिए अगर वो कह रहा है कि एक आदमी उनसे रोज दस लड्डू तो लेके जाता ही है, तो दस तो फिक्स हो गए, प्लस टेन, और उसकी बिक्री कितनी हो रही है डेली, फ्लक्चुएट कर रही है, एक्स प्लस टेन, यानी कि दस तो मेरे बिकेंगे ही बिकेंगे।
जी। तो वो प्लस टेन तो हमेशा रहेगा, तो वो एक्स प्लस टेन हो सकता है। जी।
देखिए यहाँ पे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन आ गया, एक्स वेरिएबल है क्योंकि वेरी कर रहा है उस नंबर, लड्डू का नंबर, कभी दस बिकेंगे, दस तो बिकेंगे ही बिकेंगे, कभी ग्यारह भी।
और एक्स वेरिएबल है। जी। और उस दस को क्या हम कांस्टेंट कहेंगे?
हाँ वो फिक्स है, अभी तो कांस्टेंट है, वो फिक्स है, वो नहीं बदलने वाला।
जी।
लेकिन जो एक्स है, जो नंबर ऑफ लड्डूज एक्स्ट्रा बिक रहे हैं दस के बाद, हाँ, और ज़रूरी नहीं है किसी दिन बिके, किसी दिन हो सकता है दस ही बिके, तो हमारे टोटल बिक्री कितनी हुई, X plus ten with ten zero आया, बिकी नहीं, तो कितना बिके हमारे at the end ten.
थ्रू आउट the day. Hmm. X plus ten. X. अच्छा, और अगर हमें अलग से भी कहीं नहीं, हाँ तो फिर दस ही रह जाएंगे।
मैं कह रही बिके ही नहीं, हाँ जो दस तो बिक रहे हैं, लेकिन जो हम ये कह रहे हैं कि और बिकते हैं वो बिके ही नहीं, कोई कस्टमर आया ही नहीं,
हाँ, तो फिर वो वेरिएबल वहां पर आएगा ही नहीं, तो वो सिर्फ दस रह जाएगा।
वो वेरी हो, वही वेरी हो रहा है, कभी दस हो सकते हैं, कभी सौ हो सकते हैं। तो आप जो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं।
बिल्कुल।
और अब चलते हैं Polynomials पे।
जी।
तो Polynomials जब आप बात करते हैं, आप कुछ एक्सप्रेशन लिखिए। जैसे मैं आपको बताती हूँ, आप आ, मेरे पास कुछ एक्सप्रेशन है, मैं यहाँ लिख के दिखाती हूँ, बोल के बताती हूँ। आप लिखिए टू एक्स, सिमरन आप भी लिख सकते हैं, अपने मन में भी लिख सकते हैं, टू एक्स
हाँ। जी।
X square plus two x, ये अगला एक्सप्रेशन लिखा मैंने, बोला।
हाँ जी।
एक और मैं लिखती हूँ, x की पावर थ्री माइनस एक्स की power two plus four x plus seven.
ठीक है।
ये तीन एक्सप्रेशन अलग अलग हैं सिमरन, ठीक है।
हाँ हम्म।
तो अब जो ये तीन एक्सप्रेशन अलग अलग हैं, क्या आप मुझे इसमें बता सकती हैं कि कुछ कॉमन लग रहा है आपको?
आ, मुझे लगता है x कॉमन है हर एक में।
हाँ, क्योंकि ये मैंने x में लिखे हैं। चलिए मैं एक और लिख देती हूँ, टी स्क्वायर प्लस फोर,
ठीक है। हम्म।
एक और बता देती हूँ। देखिए जो भी एक्सप्रेशन हमने लिखे हैं सिमरन, एक तो इसमें जमा घटा गुणा सबका इस्तेमाल किया है।
जी।
देखिए यहाँ पे गुणा आ रही है, हमने चार यहाँ लिखा है जो एक्सप्रेशन, x की पावर तीन घटा x की पावर चार जमा, सॉरी x, x की पावर तीन घटा x की पावर दो जमा चार एक्स जमा सात।
बिल्कुल।
तो गुणा भी आई, घटा भी आई, जमा भी आई, नंबर्स भी आए और वेरिएबल भी आया।
जी। बिल्कुल।
यहाँ पे अगर ध्यान देंगे तो यहाँ सबकी जो एक्सपोनेंट है, पावर्स हैं, ये होल नंबर है, पूरे पूरे नंबर हैं। मैंने जब पहला एक्सप्रेशन लिखा टू एक्स, तो एक्स में एक्स की पावर क्या रही, वन, होल नंबर है,
हम्म। वन। ओके।
पूर्ण संख्या है।
हम्म।
अब जो दूसरा मैंने बोला आपको x square plus two x, इसमें कितनी,
पहले वाले x की दो है और पीछे वाले की एक।
जो मैं मैं हाईलाइट मैं आपको बताती हूँ, एक एक करके लेते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो।
बिल्कुल।
फर्स्ट हमने एक्सप्रेशन लिखा और बताया टू एक्स, है ना।
टू एक्स हम्म।
तो जो टू एक्स लिखा या टू एक्स बोला, इसमें x की पावर वन है, ठीक है।
वन जी।
फिर मैंने लिखा, बताया,
एक्स स्क्वायर पर प्लस टू एक्स। हम्म।
अब इसमें x की पावर क्या है और यहाँ x की पावर क्या है, कहीं पे ऐसा तो नहीं है कि कोई और संख्या, पूर्ण संख्याएं हैं, ये भी दो भी पूर्ण संख्या और एक भी पूर्ण संख्या है।
टू वन और एक भी जी जी।
अगला मैंने बताया आपको three x minus two x square, three x की पावर टू, एक्स की पावर थ्री माइनस एक्स की power two plus four x plus seven, इस वाले में भी पूर्ण संख्याएं ही पावर है इनकी।
जी तीन दो और एक।
तो आप कुछ एक्सप्रेशन लिखिए, पहले एक्सप्रेशन पे बात कीजिए या अपने मन में बोलिए। पहला एक्सप्रेशन मैं लिख रही हूँ यहाँ पे टू एक्स,
जी।
इसमें कितनी टर्म्स हैं, यानी टर्म क्या होती है मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे जब मैं बोल रही हूँ टू एक्स तो इसमें एक टर्म है, और जब मैंने दूसरा एक्सप्रेशन बात किया, जैसे हमने लड्डू वाला एक्सप्रेशन बात किया था, लड्डू वाला एक्सप्रेशन याद कीजिए, x plus ten बना था, उसमें दो टर्म्स आई थी।
जी। जी। प्लस टेन जी। जी।
यहाँ पे देखिए इस वाले में कितनी है, मैं जो बोल के बता रही हूँ, x square plus two x, कितनी टर्म्स आई इसमें?
Plus two x. क्या इसमें दो टर्म्स हैं?
दो टर्म्स हैं। टर्म्स कौन कौन सी हैं? पहली टर्म कौन सी होगी? एक्स स्क्वायर, दूसरी टर्म टू एक्स।
जी। टू एक्स।
जो बॉक्स में मैंने लिखा है और जो मैं बोल के बता रही हूँ आपको, आप बताइएगा उसमें कितनी टर्म्स हैं। X की पावर थ्री माइनस एक्स की power two plus four x plus seven, इसमें कितनी टर्म्स हैं?
इसमें है one two three four, four terms हैं।
चार टर्म्स मैंने बताई, फोर टर्म्स हैं।
जी।
और अगर मैं आपको एक और वेरिएबल, एक और एक्सप्रेशन दूं, t की पावर टू प्लस फोर, इसमें कितनी टर्म्स हैं?
दो, दो टर्म्स।
दो टर्म्स हैं। तो हमने सबसे पहले क्या देखा, एक तो एक्सप्रेशन लिखना और बोलना सीखा, बनाना सीखा, उसके बाद कितनी टर्म्स के बन रहे हैं वो एक्सप्रेशन, इसकी चर्चा की।
जी।
अब बात करते हैं जब हमने टू एक्स यहाँ पे बोला तो x के साथ मल्टीप्लिकेशन में कोई एक नंबर है हमारे पास टू, यानी टू एक्स बोला था, तो जो ये टू है ये इसका कोफिशिएंट कहलाता है,
जी। टू। हम्म। जी, कोफिशिएंट।
ये इसकी कोफिशिएंट कहलाती है। अभी हमने पावर की भी बात की थी जो होल नंबर में थे, अब हम बात करें कोफिशिएंट की।
बिल्कुल। हम्म।
तो अब कोई भी एक्सप्रेशन आप बोलिए, जैसे हम लड्डू वाला एक्सप्रेशन दोबारा लेते हैं x plus ten, तो इसमें x का कोफिशिएंट क्या है?
X plus ten, x plus ten, one होगा।
वन होगा, वन है, बिल्कुल सही बताया आपने, वन है, ठीक है।
जी।
तो x के साथ यहाँ पे एक ही टर्म थी, अब हम दूसरा एग्जाम्पल ले रहे हैं।
तो अ, मैम इससे पहले आगे बढ़ें, अ, मतलब बच्चों के लिए ये जो टर्म्स हैं ये याद रखना ज़रूरी है कि कोफिशिएंट किसे कहते हैं, टर्म क्या होता है।
सिमरन बिल्कुल आप सही कह रहे हो, इसमें कई चीजें हैं। जैसे हम पॉलिनोमियल कैसे बनेंगे, तो जो पॉलिनोमियल कैसे बनेंगे उनके लिए हमें टर्म्स की जानकारी, कोफिशिएंट की जानकारी, उनके एक्सपोनेंट यानी पावर की जानकारी, ऑपरेशंस कौन कौन से आ रहे हैं, घटा जमा, घटा जमा गुणा भाग, इनकी जानकारी।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। ऑपरेशन की जानकारी, कांस्टेंट की जानकारी। हम्म।
तब हम पॉलिनोमियल लिखेंगे तो हमें पता रहेगा कि ये पॉलिनोमियल है।
और बिल्कुल।
जैसे आपने जो बात करी कि हमने ये एग्जाम्पल तो लिए, अगर मैं आपसे बोलूं कि सेवन को आप क्या कहेंगे?
जी। कांस्टेंट।
कांस्टेंट कहेंगे।
जी।
पॉलिनोमियल में ये एक पॉलिनोमियल है,
अच्छा, क्या सेवन अपने आप में पॉलिनोमियल है?
खुद में पॉलिनोमियल है।
हम्म।
जैसे यहाँ पे हमने टू एक्स की बात की थी, टू एक्स एक पॉलिनोमियल बना, ठीक है, सेवन एक पॉलिनोमियल है, कैसे?
जी जी। जी।
प्रीवियस क्लासेस की जानकारी यहाँ मैं लिखती हूँ आपके लिए। मैंने लिखा सेवन, ये भी एक पॉलिनोमियल, इस पे चर्चा कर रहे हैं। सेवन कैसे है? अब आप पिछली क्लासेस की जानकारी इकट्ठा कीजिए, याद कीजिए कि x मतलब टू की पावर वन
हाँ, टू की पावर वन,
क्या होता है, इसका आंसर क्या निकलेगा, इसको हम कैसे हल करेंगे?
टू,
टू, टू की पावर टू कैसे हल करेंगे?
फोर,
फोर। टू की पावर टू को हमने किया फोर, टू की पावर थ्री
फोर, अब ये सिक्स हो जाएगा,
और टू की पावर जीरो, जीरो हो जाएगा, एक्स की पावर जीरो, जीरो हो जाएगा।
ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा।
तो जब हमने सेवन बोला, सेवन की पावर तो वन है, लेकिन इसके साथ में गुणा में x की पावर जीरो है जो जो हमें आता है इंटू वन, इसीलिए ये कौन, इसीलिए हम क्या कह रहे हैं, ये कांस्टेंट पॉलिनोमियल है।
हाँ, सेवन की पावर वन। जी। जी।
आप समझ पाए?
बिल्कुल।
मैंने आपको बिल्कुल अपनी प्रीवियस क्लासेस से जोड़ के बताया कि अगर हम टू की पावर वन ले रहे हैं उसका हल क्या होता है, टू की पावर टू ले रहे हैं तो उसका हल क्या होता है, टू की पावर थ्री ले रहे हैं तो उसका हल क्या है, आपने सिक्स बोला।
और अ, मैम इस तरह की जो हम मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स जब सॉल्व भी करते हैं, जब इसको समझते भी हैं बच्चे, तो शुरुआती दौर में बच्चे किस तरह की गलतियाँ करते हैं जिनका ध्यान रखना ज़रूरी है?
गलतियां हमारे साथ भी हुई हैं, अभी हुई है, मैंने इस, इसीलिए इसको दोबारा बोला है कि हम उस पर चर्चा करें।
<laughs> जी। जी।
जैसे आपने बोला टू की पावर थ्री या मैंने भी बोला सिक्स, करके देखते हैं।
हम्म हम्म। जी। अरे पर वो सिक्स नहीं है, वो two into two into two है।
जी, यही गलतियां हमारी एक्सप्रेशंस में भी होती है और ये कॉमन मिस्टेक्स हैं, इस पे हमें ध्यान देना है।
<laughs> स्टूडेंट्स भी करते हैं। हम्म।
अलजेब्रा में बहुत ज़्यादा, यानी कि जो Polynomials है उसमें ये गलती सिमरन अक्सर होती है, क्योंकि हाँ, क्यों क्यों होती है?
जी, तो ये ध्यान रखना पड़ेगा।
क्योंकि जो हमारी लर्निंग है, जो हमने अर्थमेटिक की पढ़ाई की है, वो इंटरफेस करती है बीच में, और जब हम वेरिएबल्स में आते हैं तो एकदम से ना हम उसको उस वाली लर्निंग में चले जाते हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो उस वाली लर्निंग में जब हम चले जाते हैं और हमने बोल दिया कि टू की पावर थ्री सिक्स होगा या एट होगा, तो देखिए करके देखिए क्या होगा।
जी। जी। हम्म।
और जो मैंने आपको बताया कि seven is also a polynomial, ये कांस्टेंट पॉलिनोमियल है। इसी तरीके से हमारे पास ज़ीरो पॉलिनोमियल भी होता है, ठीक है। तो जब आप इन Polynomials को बनाएंगे और इसकी बात करेंगे तो आपको पॉलिनोमियल समझने में आसानी होगी, जो आगे फैक्टर और रिमाइंडर थ्योरम है उसमें आसानी होगी।
बिल्कुल। तो अभी हमारे बच्चों ने Polynomials के बारे में तो सीखा और इसके अलावा बहुत से शब्द भी हैं, ऐसे शब्द जिनका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो हम चाहेंगे कि हम अपने दर्शकों को इन कीवर्ड्स के बारे में भी बता पाएँ। तो सबसे पहला कीवर्ड दर्शकों आपकी स्क्रीन पर भी ये मौजूद है, Polynomials. दूसरा कीवर्ड होगा कांस्टेंट Polynomials और तीसरा कीवर्ड होगा ज़ीरो Polynomials।
तो मैम Polynomials तो हम समझ गए, कांस्टेंट भी और ज़ीरो भी, तो क्या इससे जुड़ा हुआ कोई गृह कार्य, कोई होमवर्क भी है हमारे सभी विद्यार्थियों के लिए?
देखिए, गृह कार्य हमने अपने कार्यक्रम से जुड़ा हुआ ही रखा है ताकि हमें पॉलिनॉमियल समझने में और आसानी हो। तो स्टूडेंट्स को यहाँ पे मैं बता देती हूँ कि उनको फाइव Polynomials के एग्जाम्पल्स लिखने हैं।
जी।
उसमें जो आज की हमने चर्चा की, टर्म्स, कोफिशिएंट और कांस्टेंट पॉलिनॉमियल, ज़ीरो पॉलिनॉमियल, इनकी जानकारी को इस्तेमाल करते हुए आप फाइव Polynomials लिखिए। मॉडिफाइड करते हैं इसको, आपको बताने हैं, आपके पास आपके टीचर्स होंगे या आपके फ्रेंड्स होंगे, आप एक दूसरे को बताइए, बोल के बताइए फाइव Polynomials के एग्जाम्पल, जिसमें टर्म्स भी आए, दो टर्म भी हों, थ्री टर्म्स भी हों, जिसमें ज़ीरो भी आ रहा हो, कांस्टेंट Polynomials भी हो सकते हैं आपके। तो आप इस तरीके की बातचीत आपस में कीजिए और ये जो गणित के कॉन्सेप्ट है लिख भी सकते हैं और आप बोल भी सकते हैं।
और मॉडिफाइड होमवर्क भी आप हमारे दर्शकों को बता दीजिए।
मॉडिफाइड होमवर्क मैंने बताया है, उनको बताने हैं अपने साथियों को, you tell five polynomials to your friends.
जी, और दर्शकों आप किस तरह से हमें ये भेज सकते हैं, एक होमवर्क सबमिशन फॉर्मेट है, वो भी आप सभी की स्क्रीन पर हम लगातार फ्लैश करते हैं अपने इस सत्र में। तो सबसे पहले आप लिखेंगे नेम ऑफ द student, यानी अपना नाम लिखेंगे फॉलोड बाय योर क्लास. और आज की ये चर्चा कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए है। और स्कूल नेम एंड एड्रेस, अपने विद्यालय का नाम लिखें और उसका पता भी साथ में लिखें। एक्सपर्ट और टीचर्स नेम, जो सत्र आपने अटेंड करा है जिसके बारे में आप जानकारी भी प्राप्त करना चाहते हैं और जिससे जुड़ा हुआ होमवर्क आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं। और डेट ऑफ द सेशन, जो तिथि है, और फोटोग्राफ जो है आपकी, आपकी जो तस्वीर है वो पूरी तरह से ऐच्छिक है, ऑप्शनल है। यदि आप अपनी तस्वीर लगाकर भेजते हैं तो हमें बहुत खुशी होगी, अन्यथा ये आपकी मर्जी है। और मैम इससे पहले कि इस सत्र को यहीं विराम दें, अक्सर इस तरह के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं और ये जो ट्रांजिशन होता है एट्थ से लेकर नाइन्थ में और नाइन्थ से लेकर टेंथ में, ये बच्चों के लिए ना थोड़ा सा ये फेज़ मुश्किल होता है। खास तौर पर जब हम समावेशी कक्षा की बात करते हैं तो इस तरह के कॉन्सेप्ट्स पहली बार में बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको नहीं समझ आते। तो ऐसे में अध्यापक, अध्यापक, अध्यापिकाओं की क्या भूमिका होती है कि वो बच्चों के लिए इसे और सुगम्य बनाएं?
ये बात आपने सिमरन अच्छी कही है कि एक ट्रांजिशन फेज है और ट्रांजिशन फेज ना डिफिकल्ट होता है क्योंकि हम एब्स्ट्रैक्टनेस की तरफ बढ़ रहे हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
अब हमारा जो कॉन्क्रीट मटेरियल है,
फैमिलियरिटी नहीं होती उसके साथ।
फैमिलियरिटी नहीं है और कॉन्क्रीट मटेरियल है, क्योंकि मैथ्स एब्स्ट्रैक्टनेस की तरफ भी जा रहा है। जो शिक्षक हमें देख रहे हैं, जो टीचर्स हमें देख रहे हैं, वो समझ पा रहे हैं कि एब्स्ट्रैक्टनेस की तरफ जा रहा है।
जी।
हम बात करेंगे कॉन्सेप्ट की, जो सीनियर लेवल उसकी जो डिफ़िकल्टी है वो बढ़ती जा रही है, तो उसको और डिफ़िकल्ट हम शुरू शुरू से पेपर पेंसिल से अगर इस्तेमाल करें या किसी और मेथड से इस्तेमाल करें, जिसमें जैसे मान लीजिए कोई वीडियो दिखा रहे हैं आप या कोई और चर्चा कर रहे हैं, तो उससे बेहतर है कि आप पहले एट्थ तक जो पढ़ा है उसके बारे में चर्चा करें, उनके एग्जाम्पल्स उन्हीं से लें, उन्हीं से बोलें, वो बोल के बताएं, वो क्लासरूम में चर्चा करें अपने साथियों से, उनको हेल्प करें।
जी।
तो जब वो आपस में बात करते हैं और एक दूसरे को एग्जाम्पल्स बताते हैं कि उन्होंने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में क्या पढ़ा प्रीवियस क्लासेस में, एज अ टीचर हम उनकी मदद करते हैं कि ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन थे, उनकी एक रिवीजन होती है और उसके बाद हम उसको तब उन Polynomials पे लेके आए, ना कि डायरेक्ट कि आज हम Polynomials पढ़ेंगे, तो वो ना एकदम से समझ नहीं पाते किस किस चीज़ को कनेक्ट करना है, शेप को, नंबर्स को, फॉर्मूलाज को।
बिल्कुल। जी।
आप मानिए इतने सारे फॉर्मूलाज उन्होंने याद किए होते, सारे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन और अलजेब्रा की मदद से होते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे हमने आज बात की फोर जो हमारा स्क्वायर था उसमें एक्स स्क्वायर हमने फॉर्मूला बनाया, उसका पेरीमीटर की बात करें तो फोर ए यानी चार गुणा भुजा ऐसे बनता है, बाकी सारे भी बनते हैं।
बिल्कुल।
तो इसमें उनको आसानी होगी, मदद होगी, कॉन्फिडेंस आएगा कि बढ़ रहा है।
यानी वो जो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग है, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग जो है, जो मैथ्स में कंसेप्चुअल नॉलेज है, वो ज़्यादा ज़रूरी है।
कॉन्सेप्चुअल नॉलेज है, प्रीवियस नॉलेज को कनेक्ट करना, क्योंकि ये एक जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है, नया ना लगे।
बिल्कुल। ताकि बच्चे को एकदम नया ना लगे।
नया तो कुछ भी नहीं है, सब कुछ जुड़ा हुआ है, बस क्लास डिवीजन है कि हम ये नाइन्थ में पढ़ेंगे और ये हम एट्थ तक पढ़ेंगे।
हम्म। <laughs> बिल्कुल। और शिक्षक किस तरह से और किस दिशा में इसे लेकर जाते हैं, ये बहुत ज़्यादा उन पर निर्भर भी करता है।
और जो कॉन्टेक्चुअल प्रॉब्लम है, आपके आम दिनचर्या की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको लेके आइए। देखिए Polynomials जो है वो देखा हमने कि लड्डू की भाषा से हम समझ गए कितनी आसानी से।
जी, जी। बिल्कुल, और हमारे दर्शक भी मुझे लगता है भली-भांति इसके बारे में समझ गए होंगे। तो शिल्पा मैम, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
और दर्शकों, हमारे इस विशेष सत्र में हमारी आज की साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर थी अनुष्का शर्मा जी। आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और इससे पहले कि इस सत्र को यहीं विराम दें, एक विशेष जानकारी है आप सभी के लिए, और इस जानकारी से जुड़ा हुआ बैनर भी हम लगातार अपने हर सत्र में आपकी स्क्रीन पर फ्लैश करते हैं। C I T N C E R T इस वर्ष के लिए अखिल भारतीय बच्चों की शैक्षिक कंटेंट प्रतियोगिता की घोषणा कर चुका है। यदि आप एक शिक्षक, शिक्षक प्रशिक्षक, छात्र या स्वतंत्र शैक्षिक कंटेंट निर्माता हैं तो आप प्रतियोगिता के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ ई कंटेंट भेजने के लिए आमंत्रित हैं। अधिक जानकारी एवं प्रवेश फॉर्म के लिए कृपया सी आई ई टी की वेबसाइट को देखें अथवा स्क्रीन पर दिखाए जा रहे क्यू आर कोड को अपने मोबाइल फ़ोन से स्कैन करके आप हमारी वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। प्रविष्टियां भेजने की अंतिम तिथि है 30 जनवरी 2024, यानी बहुत समय है अभी आपके पास, तो अपनी एंट्री ज़रूर हमारे साथ शेयर कीजिए। एक बार पुनः आप सभी का शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और दर्शकों, teaching learning interventions for inclusive classroom का हमारा ये विशेष सत्र था, इसको तो हम यहीं पर समाप्त करते हैं, पर 2 बजे फिर से हाजिर होंगे गणित का ही एक सत्र लेकर। और इसमें हमारा जो टॉपिक है, हम पढ़ने वाले हैं does it look the same, तो कौन से ऑब्जेक्ट्स होने वाले हैं, किसकी चर्चा होगी, ये आपको पता लगेगा 2 बजे। तो देखते रहिए ई विद्या चैनल्स। नमस्कार।